हेलो एवरीवन, आज है ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे टाटा टेली सर्विस के बारे में। हर रोज़ ये शेयर पाँच परसेंट की लोअर सर्किट लगा रहा है। दो सौ नब्बे रुपये का शेयर था, तीन सौ तक पहुंचने वाला था, लेकिन ऐसा टूटा ऐसा टूटा कि तकरीबन आधा हो चुका है ये। हर रोज़ पाँच परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है और जिन लोगों ने निवेश किया है डेफिनेटली सबकी हालत ख़राब भी हो रही है। और जो लोग निवेश करना चाहते हैं वो इस कंफ्यूजन में है कि भैया कब खरीदारी करें, कब खरीदारी करें, क्योंकि गिरावट तो रुक ही नहीं रही है। तो वीडियो में हम उसी के बारे में समझेंगे और ये भी चर्चा करेंगे कि भैया क्या फ्यूचर है इस कंपनी का। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो टाटा टेलीसर्विस का शेयर अगर देखें तो एक सौ साठ रुपये से भी नीचे आ चुका है और पिछले एक साल में अगर हम देखा जाए तो पिछले एक साल में आठ सौ पचास परसेंट का ग्रोथ अभी भी है। लेकिन, लेकिन ये कहाँ था? दो सौ नब्बे पे था ये, और एक महीने में ये ऐसा टूटा, ऐसा टूटा कि हालत ख़राब हो चुकी है। ऐसी गिरावट पहले नहीं आई। देखो इससे पहले देखो जब, जब भी तेज़ी आई थी और अगर ये टूटा था तो तीस परसेंट से चालीस परसेंट की गिरावट होती थी मैक्सिमम, लेकिन दोबारा तेज़ी आ जाती थी। लेकिन इस बार ये गिरावट बड़ी है, ऑलमोस्ट पचास परसेंट की ये गिरावट आप मान के चल सकते हो यहाँ पर। लेकिन हाँ, मौके भी ज़रूर बनेंगे यहाँ पर। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो देखो जब ये शेयर कोरोना काल में तीन चार रुपए के आसपास मिल रहा था तब डेफिनेटली मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन थी, तब तक रही जब तक ये ढाई सौ रुपये तक नहीं पहुंचा। लेकिन जैसे ही इसने ढाई सौ रुपये का लेवल क्रॉस किया तब मैंने कहा था कि भैया अब यहाँ पे पड़ना या फ्रेश खरीदारी करना सबसे बड़ा रिस्क होगा। रीज़न ये था कि देखो जब ये ढाई सौ इसने क्रॉस किया तो इसका जो वैल्यूएशन था, इसका जो मार्केट कैप था वो टाटा कम्युनिकेशन से, टाटा कम्युनिकेशन से भी ज़्यादा हो गया था। टाटा कम्युनिकेशन का मार्केट कैप चालीस हज़ार करोड़ है और इसका हो गया पचास हज़ार करोड़। और तब मैंने वीडियो बनाकर कहा भी था कि भैया इतना बड़ा इसका मार्केट कैप हो चुका है जो किसी भी हालत में जस्टिफाई नहीं करता है, सिर्फ हवे की वजह से हुआ था, सिर्फ स्पेकुलेशन की वजह से हुआ था कि ये होने वाला है तो ये होगा। तो ढाई सौ रुपये का प्राइस मुझे उस वक्त जस्टिफाई नहीं लगा, लेकिन जब तीन रुपये का था, इवन सौ रुपये का भी था, तब भी मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन रही थी, इवन दो सौ रुपये तक भी रही। लेकिन जब ढाई सौ क्रॉस किया तब मैंने कहा था कि अब ये टूटेगा, अब ये भयंकर टूटेगा। हालांकि ढाई सौ के बाद दो सौ नब्बे भी गया था ये शेयर, लेकिन जब टूटना शुरू हुआ तो किसी को बेचने तक का भी मौका यहाँ पे नहीं मिला। Tata teleservice large cap share है, तीस हज़ार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है, टूट कर भैया नीचे आ गया। अब प्रमोटर के पास 74.36% की होल्डिंग है। एफ आई एल्स ने खरीदारी करी है, म्यूचुअल फंड ने भी दिसंबर क्वार्टर में खरीदारी करी है। 0.79% की होल्डिंग एफ आई एल्स के पास है, 0.02% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास देखने को मिल रही है। यहां पर अगर हम टाटा टेलीसर्विस को लेकर देखें तो सिर्फ दस प्रतिशत लोग according to money control user यहां पर बेचने की बात कर रहे हैं, वरना हर कोई कह रहा है खरीदो।
इतना ही नहीं, अगर हम कंपनी के रेवेन्यू की बात करें तो वो लगातार टूट रहे हैं, अभी भी इंक्रीजिंग मोड में नहीं है, ना ही 2022 में रेवेन्यू में कोई बड़ा इंक्रीज देखने को मिलेगा। मिनिमम इंक्रीज होगा, थोड़ा बहुत इंक्रीज होगा, लेकिन एक बहुत बड़ा इंक्रीज नहीं होने वाला है। और सेम चीज़, सेम कहानी प्रॉफिट की भी रहने वाली है। आप देखोगे तो कंपनी लगातार पिछले पाँच सालों से लॉस में है, 2022 में भी ये लॉस में रहेगी, क्योंकि क्योंकि जो नतीजे इनके सामने आए हैं वो प्रॉफिट के नहीं है। दोनों क्वार्टर में 300-300 करोड़ का लॉस इन्होंने किया है, तकरीबन 600 करोड़ से भी ज़्यादा का ये लॉस है दो ही क्वार्टर में, और अभी दो क्वार्टर और बचे हैं तो वहाँ पर 1500 मतलब 1200 से 1500 करोड़ का लॉस हो सकता है कंपनी को। लेकिन देखो जो शेयर में तेज़ी थी उसको भी आप समझिए, तेज़ी की सबसे बड़ी वजह थी सुपर ऐप, सुपर ऐप की लॉन्चिंग, और यही वजह थी जिसने शेयर को भैया आग लगा दी, एकदम तेजी से भाग गया। दूसरी चीज, टाटा ग्रुप जो है वो इस कंपनी को रिवैम्प कर रहा है और ये उम्मीद की जा रही है कि आने वाले समय में बहुत बड़े चेंजेस इस कंपनी में होते हुए नजर आ सकते हैं। तो एक कहानी ये भी थी। तीसरी कहानी ये थी कि भैया सरकार जो है वो टेलीकॉम कंपनी को थोड़ी सी राहत दे सकती है, और राहत दी भी है भाई साहब। वोडाफोन आइडिया को इन्होंने इक्विटी खरीदी, और हालांकि वो नेगेटिव पॉइंट है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा शेयर का डाइल्यूजन हुआ है। सेम चीज़ हुई टाटा टाटा टेली सर्विस में, सरकार ने 9.50% की इक्विटी यहाँ पर ली, ये एक नेगेटिव पॉइंट रहा इनके लिए। और तब से ये टूटना जो शुरू हुआ, टूटना जो शुरू हुआ, और जिस दिन ये खबर आई थी तभी मैंने वीडियो बनाकर भी कहा था अब तो ये टूटेगा और इतना टूटेगा कि कम से कम आप 30% की गिरावट मान के चलो। हालांकि 30% से ज़्यादा की ये गिरावट आ चुकी है। तो अभी के लिए मैं कहूँगा कि देखो, लोगों का सवाल है क्या खरीद ले अब, तो मेरे हिसाब से खरीदारी के मौके देखो, जब भी शेयर इस तरीके से टूट रहा हो ना, तब भैया बीच में शक्तिमान बन के कूदने की जरूरत नहीं है। तब आपको इंतजार करना होता है थोड़े से कंसोलिडेशन फेज का। इंतजार करिए, शेयर थोड़ा सा अगर अगर, अगर कंसोलिडेट होता है, पहले इसको 5% की अपर सर्किट और लोअर सर्किट वाले झमेले से बाहर निकलने दीजिए, ठीक है। वरना अभी खरीदने गए कि चलो आप भी मैं खरीदता हूँ, वापस टूट जाएगा ये। तो अभी मैं इतना ही कहूँगा कि पहले इसको 5% की अपर सर्किट लोअर सर्किट से निकलने का मौका दीजिए। और हाँ, कुछ लोग करते क्या, देखो अभी तक बेचने का मौका नहीं मिला इसको, ठीक है, क्योंकि लगातार टूट रहा। अब जिस दिन बेचने का मौका मिलेगा, ठीक है, लोग बेचना शुरू कर देंगे इसको, लोग बेचेंगे तो और होगा क्या, उस दिन वो ऊपर भाग जाएगा। तो पहली चीज़ मैं ये कहूँगा कि बेचने का मौका अभी तक आपको मिला नहीं, जिस दिन बेचने का मौका मिलेगा उस दिन ये तेज़ी दिखा देगा और लगातार भागता रहेगा ये। तो ये चीज़ भी देखने को मिलेगी है, बने रहो यहाँ पर। जहाँ तक बाइंग बात करते हैं फ्रेश बाइंग की, तो फ्रेश बाइंग के जो मौके हैं मैं कहूँगा कि किस प्राइस पे है ये कहा नहीं जा सकता है, लेकिन कैसे मिल सकता है उसका सिंपल सोल्यूशन है कि 5% की अपर सर्किट लोअर सर्किट के झमेले से इसको बाहर निकलना पड़ेगा। 3-4 दिन तक नॉर्मली 2-3% की तेज़ी गिरावट के साथ अगर ये ट्रेड करता है तो उसके बाद अगर आप चाहो तो थोड़ा सा कंसोलिडेट अगर करे, किसी के रेंज पर अपने आप को फिक्स करने की कोशिश करे, एक सपोर्ट बनाने की कोशिश करे, वहाँ पर आप खरीदारी करके चल सकते हो। वरना अभी से अगर कूदने गए तो भैया ये गिरावट कहाँ तक जाएगी ये ना आपको पता है ना मुझे पता है, ठीक है। और गिरावट जाने के बाद ये भी हो सकता है कि वापस दौड़ भी जाए ये ऊपर की तरफ। और again purely news based trade करेगा। अगर खबर आ गई सुपर ऐप की, कोई भी खबर आ गई, कोई भी खबर आ गई सुपर ऐप की, ये भाग जाएगा। लॉन्चिंग की खबर आ गई तब तो भैया भूल ही जाओ, तब तो बहुत बड़ी तेज़ी आ जाएगी। लेकिन जब तक कोई खबर नहीं, और ये मैं कई बार बता चुका हूँ आपको कि जब तक खबर नहीं आएगी यहाँ पर, तब तक ये ऐसे ही चूहे बिल्ली वाला खेल चलता रहेगा। और जब कोई भी शेयर, सिर्फ इसी शेयर की बात नहीं कर रहा हूँ, कोई भी शेयर जब इस तरीके, इस तरीके का फॉर्मेशन बना रहा हो तो समझ लो कि वो उतना टूटेगा, करेक्ट होगा, ठीक है। तो ऊपर के लेवल पर तो कभी फंसना नहीं चाहिए, पहली चीज़। दूसरी, जब टूट रहा हो तो बीच में पड़ने की ज़रूरत नहीं है, पहले इसको कंसोलिडेट करने दीजिए। ये, ये सिंपल चीज़ें हैं, कोई बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है यहाँ पर, सिंपल चीज़ें हैं ये। तो अभी के लिए जहाँ तक फ्रेश बाइंग की बात है, कोई भी लेवल सजेस्ट करना मुश्किल है, लेकिन एक चीज़ आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि पहले इसको तेज़ी और गिरावट के जो पाँच परसेंट का खेल है ऊपर नीचे वाला, उससे बाहर आना पड़ेगा, नॉर्मल कंसोलिडेट करना पड़ेगा, नॉर्मल सपोर्ट बनाएगा अगर, अगर कहीं पर, तो वहाँ पर मौके बनेंगे खरीदारी के। कंपनी अच्छी है, कंपनी के प्लान्स फ्यूचर में अच्छे हो सकते हैं, लेकिन कंपनी को प्रॉफिट में आने में लंबा वक्त लगेगा और उसी का इंतज़ार भी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और टाटा टेली सर्विस के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.